जानते हैं कि गरुण पुराण है क्या और गरुण पुराण की खास बातें क्या हैं देखिए गरुण को कश्यप रिशी का पुत्र माना जाता है और भगवान विश्णू का वाहन भी मानते हैं एक बार गरुण ने भगवान विश्णू से कुछ सवाल पूछे सवाल क्या थे? प्राणियों के मृत्यू कैसे होती है? यमलोग की यात्रा क्या है? नरक योनियों और मरने के बाद सद्गती कैसे मिलती है? इस तरह के तमाम गूढ और रहस्य वाले प्रश्ण ऊचे उस समय भगवान विश्णू ने गरुण की जिग्याशा सांत करते हुए इन प्रश्णों का उत्तर दिया तो गरुन के जो प्रश्ण हैं और भगवान विश्णू के जो उत्तर हैं वो गरुन पुराण में संकलित किये गए हैं, गरुन पुराण में लिखे गए हैं सनातन धर्म में अगर हम हिंदू परंपरा की बात करें तो मृत्य हो जाने के बाद मृतक के परिवार जन जो होते हैं वो गरुण पुरान सुनते हैं इस पुराण के उत्तर खंड में प्रकल्प का वरनन है गरुन पुराण का जो उत्तर खंड है उसमें प्रकल्प लिखा हुआ है इसको सुनने से या इसका मनन करने से बहुत आसानी से सद्गती की प्राप्ती होती है ये जानते हैं कि गरुल पुरान में बहुत सारे नरक के बारे में बताया गया है, मरने के बाद जीवन कैसा होता है उसके बारे में बताया गया है, क्या वाकई में जो बताया गया है वो सच है, देखिए गरुल पुरान में व्यक्ति के कर्मों के आधार पर दंड स्वरूप म मिलने वाले अलग-अलग नरक के बारे में बताया गया है। उस तरह के नरक का उलेक किया गया है। उस तरह के परिडाम वास्तविक जीवन में भुगतने पड़ते हैं। क्या होता है। तो इससे बिलकुल भी भै पैदा नहीं होता। और अगर आप गरुन पुरान के भाव को समझना चाहते हैं। गरुन पुरान तो पढ़े ही साथ में भगवत गीता भी जरूर पढ़ें।